Hello friends, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, छात्रों के लिए GOOD NEWS है। जैसा कि आप सभी को पता है कि neet 2021 की एग्ज़ाम डेट को एग्ज़ाम डेट को लेकर के, एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर के और एग्ज़ाम साल में दो बार कराया जाना चाहिए, एक बार कराया जाना चाहिए। आज मंडे है और आप सभी को पता है कि मंडे 25 जनवरी 2021 को मीटिंग होनी है। जी हाँ friends, ministry of education, health and family welfare, nta के बीच एक मीटिंग होना है, जो कि हाई लेवल का एक मीटिंग है, जिसमें फ्रेंड्स ये डिसाइड किया जाएगा कि जो नीट का एग्ज़ाम है वो साल में कितने बार होना चाहिए, एक बार होना चाहिए या फिर दो बार होना चाहिए। उसके बाद बात आती है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होना चाहिए या ऑफलाइन, नहीं पेन पेपर द्वारा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स की भी राय है, यानी कि मेरे द्वारा स्टूडेंट से पूछा गया है, जो आप लोग हैं, कि एग्ज़ाम जो होगा वो क्या चाहते हैं, आप ऑनलाइन एग्ज़ाम चाहते हैं या ऑफलाइन एग्ज़ाम चाहते हैं। तो छात्रों के क्या रिप्लाई आए हैं वो देखेंगे। साथ ही जो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो neet 2021 का जो मीटिंग है उसका क्या एजेंडा है। तो चलिएगा, टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने Technical Hindi Guruji चैनल पर ही, यानी यूट्यूब चैनल पर ही मैंने कम्युनिटी में एक आपको जो पोल डाला था, जिसमें फ्रेंड्स ये देख सकते हैं तीन घंटे पहले मैंने ये पोल डाला था और इसमें ये मैंने लिखा था कि which mode is the exam of NEET 2021, यानी कि मैंने पूछा था कि जो नीट का एग्ज़ाम है वो किस मोड में होना चाहिए। तो छात्रों ने यहाँ पर क्या राय दी है वो आप देखिएगा। तो इसमें टोटल जो है दो सौ छिहत्तर वोट्स छात्रों के आए हैं, ठीक है, यानी आप लोगों में से दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट ने, स्टूडेंट्स ने यहाँ पर वोट किया है इसको। तो इसमें देखिएगा, इसमें यहाँ पर देखिएगा, इसमें मैंने लिखा था पहला जो चॉइस था कि ऑनलाइन टू टाइम, यानी कि ऑनलाइन मोड में टू टाइम एग्जाम होना चाहिए, साल में दो बार होना चाहिए। 27% कैंडिडेट ने, यानी दो सौ छिहत्तर में से 27% कैंडिडेट ने इसे जो है वोट किया है, ऑनलाइन एग्जाम दो बार होना चाहिए साल में। दूसरा मेरा यहाँ पर था कि ऑफलाइन टू टाइम, यानी कि ऑफलाइन एग्जाम होना चाहिए साल में दो बार। तो ये जो छात्र ने वोट किया है दो सौ छिहत्तर छात्रों में से, तो वो 50 से ऊपर है, बावन परसेंट छात्रों ने इसको वोट किया है। मैंने आगे लिखा था कि be in any mode but offline, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा छात्रों ने इसके लिए 17% वोट किया है, be in any mode but online, यहाँ पर जो है तीन परसेंट छात्रों ने वोट किया है। अब देखिए फ्रेंड्स, बात यहाँ पर यह है कि सबसे ज़्यादा वोट छात्रों ने किया है ऑफलाइन टू टाइम, यानी कि साल में एग्जाम दो बार हो और ऑफलाइन कंडक्ट कराया जाना चाहिए, यानी पेन पेपर द्वारा। तो ये बावन परसेंट कैंडिडेट ने जो है इसमें से दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट, कैंडिडेट में से बावन परसेंट कैंडिडेटों ने जो है इसको वोट किया है। अगर हम इसको पचास परसेंट भी देखें तो पचास परसेंट आप देख सकते हैं एक सौ अड़तीस कैंडिडेटों ने इसको वोट किया है। और आप यहाँ पर देखिएगा करीबन एक सौ चालीस बयालीस छात्रों ने इसको वोट किया है, ठीक है।
मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो ऑफलाइन है, पेन पेपर का जो मोड है वो बहुत पुराना हो चुका है आज के टाइम को देखते हुए, क्योंकि आज के टाइम में पूरा डिजिटली है और आज के टाइम में हर इन चाहता है हर कोई कि डिजिटल मोड होना चाहिए, ऑनलाइन एग्जाम आपका डिजिटली एकदम होना चाहिए। इसके साथ साथ मैंने Telegram पर एक पोल दिया था, उस Telegram के पोल को आप देख लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड, Telegram पर मैंने जो है यहाँ पर एक पोल डाला था। आप Telegram Technical Hindi Guruji नाम से है Telegram पर चैनल, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अगर ज्वाइन नहीं किया हो तो ज्वाइन कर लें। तो इस पर मैंने एक पोल डाला था, यही पोल है कि in which mode is NEET exam. तो यहाँ पर जो है छात्रों ने 49% छात्रों ने इस पर जो है वोट किया है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम साल में दो बार होना चाहिए। तो देखिए वहाँ पर साफ सी बात यह है, कोई चाहता है कि ऑफलाइन हो दो बार, कोई चाहता है ऑनलाइन हो एग्ज़ाम, कोई चाहता है कि ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो लेकिन एक बार एग्ज़ाम हो साल में। तो देखिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहली बात तो ये है ऑफलाइन की अगर मैं बात करूं तो ये ऑफलाइन बहुत पुराना मोड हो चुका है, आज के टाइम पूरा डिजिटली है, ऑनलाइन होना एक आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। दूसरी बात फ्रेंड्स ये है कि ऑनलाइन अगर एग्ज़ाम होता है तो उसमें आपको बेनिफिट ये रहेगा कि जो आप गोले जो होते हैं आपके, जो गोला होते हैं जिसे आप काला करते हैं इस तरह से, ठीक है, जो आप जब ऑफलाइन एग्ज़ाम होता है तो गोला काला करना पड़ता है आपको इस तरह से, तो इसमें भी आपके लिए कुछ टाइम लगता है और आप इससे इरिटेट भी होते हैं। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि सभी इससे इरिटेट होते होंगे, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको गोला कार्य करने में अच्छा लगता हो, गोला काला करने में। लेकिन यहाँ पर एक बात ये सही रहेगी कि अगर आप ऑनलाइन एग्ज़ाम करते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगर आपको एग्ज़ाम का जो अटैम्प्ट करने के बाद, यानी क्वेश्चन अटैम्प्ट कर अगर आप कर देते हैं तो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के बाद भी, ठीक है, क्वेश्चन अटैम्प्ट कर देते हैं, अगर ऑनलाइन मोड में एग्जाम होता है और क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर देते हैं तो अटैम्प्ट करने के बाद भी आप उसको सही कर सकते हैं। अगर ऑफलाइन मोड में एग्जाम होता है, अगर आपने ऑफलाइन मोड में मान लीजिएगा और गोला काला कर काला कर दिया आपने, ऑफलाइन मोड में एग्जाम हुआ तो आपने गोला काला कर दिया और गोला काला करने के बाद फिर आप उसको सही नहीं कर पाएंगे बाद में, अगर आपसे वो क्वेश्चन गलत हो गया होगा तो, ठीक है। लेकिन ऑनलाइन मोड में ये अच्छी फैसिलिटी है कि आप उस क्वेश्चन को दोबारा से सही कर सकते हैं अगर वो गलत हो गया हो तो, ठीक है, यानी टिक दोबारा से कहीं दूसरे ऑप्शन पर लगा सकते हैं। मान लीजिएगा कोई क्वेश्चन है, ठीक है, कोई नहीं क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन आपका है, ठीक है, क्वेश्चन आपका है, इसमें से चार ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं, एक दो तीन और चार, चार क्वेश्चन आपके लिए चार ऑप्शन आपके लिए दिए गए हैं और चार ऑप्शन में मान लीजिएगा ऑनलाइन एग्जाम है आपका, ऑनलाइन एग्जाम है तो ऑनलाइन एग्जाम में मान लीजिएगा इस क्वेश्चन का आंसर जो है ए, जो ए ऑप्शन है आपका वो सही है, लेकिन बाई चांस आपने सी लगा दिया, तीसरा ऑप्शन आपने लगा दिया, तो बाद में आप सोचेंगे कि ये ऑप्शन गलत लग रहा है, ये सही है, तो आप इसको टिक कर सकते हैं इसको हटा करके। लेकिन अगर यही एग्जाम ऑफलाइन मोड में होता है, अगर आपका मान लीजिएगा इसका ए सही है और आपने ये गोला काला कर दिया सी वाला, तो यहाँ पर आप इसको सही नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आपने दो गोले काले कर दिए तो आपका पूरा जो क्वेश्चन है इसमें ना ही कोई आंसर आपको जो है कोई नंबर आपको नहीं दिया जाएगा अगर दो गोले काले कर दिए। तो ऑनलाइन ऑनलाइन में आपको बेनिफिट है, ऑफलाइन में बेनिफिट कुछ छात्रों को होता है, लेकिन बहुत से मैं अपनी कहूँ मुझे दिक्कत होता है ऑफलाइन एग्जाम में।
ठीक है। तो आप इसको देखिएगा, वो आपकी समझ है, लेकिन छात्रों द्वारा जो बताया गया मैं उसको मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। उसके बाद एग्जाम की बात करूँ तो आज इसकी मीटिंग होनी है, इसमें टू एजेंडा रखे गए हैं मीटिंग में, और मीटिंग का ये डिसाइड हो जाएगा, शाम तक ही डिसाइड हो जाएगा कि आपका एग्जाम ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन होगा, ठीक है, किस मोड में होगा, कितने बार एग्जाम होगा। जैसे इसका अपडेट आता है मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा वीडियो के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें, ठीक है, जैसे कोई अपडेट मिले तो मैं आपको इन्फॉर्म कर सकूँ। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और मैं चाहूँगा कि आप जब भी इसके लिए कुछ देखें तो आप ये ज़रूर कोशिश करें कि ऑनलाइन मोड में एग्जाम होना हो, ठीक है, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा अगर ऑनलाइन एग्जाम होता है तो।